Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इन चारों IPO में से हम लोग को किसमें अपना पैसा लगाना है, क्या इनके grey market premium चल रहे हैं और क्या Listing Gain हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो जैसा कि ट्रेडर्स आप सभी को पता है कि इन चारों में से दो मेन बोर्ड IPO हैं और दो SME ipo हैं और हम सब यहाँ पर देख सकते हैं कि इन सारे IPO का जो लास्ट डेट है वो कल है, यानी कि कल ही हम लोगों को एक लास्ट चांस मिलेगा इन सारे IPO में अप्लाई करने का। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सबसे हाइप्ड IPO के ऊपर, यानी कि Bikaji ipo के बारे में। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं Bikaji ipo जो है वो लगभग 881 करोड़ रुपए का IPO लेकर के आया है। मेनली इस IPO के अंदर हम लोग को OFS यानी कि ऑफर फॉर सेल देखने के लिए मिल रहा है। तो अगर शॉर्ट में बात करें तो ये जो इसका प्राइस बैंड है यानी कि 300 रुपए का जो अपर लिमिट है, यहाँ पर ये जो IPO है वो सर्टेनली थोड़ा सा ओवर वैल्यूड होते हुए नजर आ रहा है। और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं जिस दिन ये IPO अनाउंस हुआ था उस दिन बहुत ही ज़्यादा क्रेजी डिमांड देखने के लिए मिल रहा था हम लोग को मार्केट के अंदर। लेकिन जैसे ही इसका प्राइस बैंड रिवील किया गया उसके बाद से ही grey market premium में लगातार हम लोग को डाउनफॉल देखने के लिए मिल रहा है। तो अब सबसे फाइनल डिसीजन पर आते हैं कि क्या हम लोग को इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को बताया, जिस दिन ये IPO अनाउंसमेंट हुआ था उस दिन इस IPO की grey market premium चल रही थी लगभग 97 रुपीस का, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 30% से ऊपर का grey market premium चल रहा था और बहुत ही हाई डिमांड हम लोग को नजर आ रहा था। लेकिन पिछले हफ्ते सारे IPO के grey market premium में हम लोग को डाउनफॉल होते हुए नजर आए हैं, पर Bikaji में सबसे ज़्यादा हम लोग को क्रैश होते हुए नजर आया है। यानी कि जो grey market premium एक बार 97 के राउंड में चल रहा था वो अब सिर्फ सिंगल डिजिट में चल रहा है, 9 से 8 रुपए के बीच में। और अगर ये IPO डिस्काउंट में लिस्ट होता है यानी कि निगेटिव लिस्टिंग देता है तो भी हम लोग को अब कोई भी ज़्यादा सरप्राइज नहीं होना चाहिए। और इसीलिए ट्रेडर्स मैं आप लोगों को कहते रहता हूं कि लास्ट दिन तक हम लोग को वेट करना चाहिए किसी भी IPO में अप्लाई करने से पहले। तो पर्सनली मैं इस IPO में अप्लाई नहीं करने वाला हूं और अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के व्यू से भी इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं तो मेरा सजेशन यही है कि आप लोग कुछ दिन वेट कर लीजिए। जब एक IPO बेस बन जाएगा, उसका ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिलेगा, तो उस समय हम लोग फिर से इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और जहां तक बात रहा शॉर्ट टर्म यानी कि Listing Gain का, तो वहां पर हम लोग देख सकते हैं कि grey market premium में थोड़ा सा भी डिमांड नहीं नजर आ रहा है। इनफैक्ट थर्सडे के दिन एक ऐसा सिचुएशन हो गया था कि जहां पर हम लोग को इसके अंदर सिर्फ सेलर्स ही नजर आ रहे थे और कोई भी बायर्स इसको लेने के लिए नहीं आ रहा था। तो मेरी तरफ से यही सजेशन है कि आप लोग इस IPO के अवॉइड कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे और भी IPOs हमारे रडार पर है। तो अब हम लोग बात करेंगे global health ipo के ऊपर कि उसके अंदर हम लोग को क्या करना चाहिए। तो इसके अंदर बस एक ही डर था, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा IPO था, लगभग 2200 करोड़ रुपए का, तो इसीलिए मैंने इसको होल्ड पर रखा हुआ था। और इनिशियली अगर मुझसे पूछा जाता कि Bikaji और इसमें से किसमें मैं पैसा इन्वेस्ट करने वाला हूं, तो नो डाउटली मैं Bikaji के ऊपर ही पैसा लगाता।
लेकिन अभी डिमांड को देखते हुए इसके अंदर का स्ट्रेंथ हम मुझको बहुत ही ज़्यादा अच्छा नजर आ रहा है। अगर बात करें प्राइस बैंड का तो ये भी Bikaji के इतना ही है, इसका भी अपर प्राइस बैंड जो लिमिट है वो three hundred thirty six rupees पर शेयर का है। लेकिन सबसे अच्छा बात यहाँ पर ये नजर आ रहा है कि जहाँ पर बाकी अदर IPOs के ग्रे मार्केट गिरते हुए नजर आ रहे हैं, ये ग्रे मार्केट में भी हम लोग को स्ट्रेंथ दिखाते हुए नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं इसके अंदर डिमांड है। शुरू में हम लोग को इसके अंदर सिर्फ आठ का grey market premium देखने के लिए मिल रहा था और अभी करंटली बात करें तो वो 20 का है, लेकिन बीच में ये लगभग 32 का भी हाई बना चुका था। तो ट्रेडर्स अब आप लोग ही फैसला कीजिए कि जहां पर हम लोग को डिमांड देखने के लिए मिल रहा है, स्ट्रेंथ नजर आ रहा है, हम लोग को वहां पर अप्लाई करना चाहिए, या जहां पर हम लोग को डिमांड घटते हुए नजर आ रहा है, यहाँ तक कि grey market premium क्रैश होते हुए नजर आ रहा है, उस IPO में अप्लाई करना चाहिए। I hope आपको इसका आंसर मिल गया होगा। और ट्रेडर्स यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और बात ध्यान में लाना चाहूँगा कि यहाँ पर रिटेल सब्सक्रिप्शन जो है वो सिर्फ 0.25% का ही है। तो यहाँ पर हम लोग को श्योर शॉट चांस दिख रहा है, जितने भी लोग इसके अंदर रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करेंगे उन सभी लोगों को ये अलॉटमेंट हो जाएगा। वहीं पर बात करें Bikaji का, तो Bikaji के अंदर अगर हम लोग रिटेल सब्सक्रिप्शन देखें तो वो नजर आ रहा है हम लोग को 2.33 टाइम्स, यानी कि लगभग हर एक तीन एप्लीकेशन में एक एप्लीकेशन एक्सेप्ट होने का चांसेस नजर आ रहा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग तीन चार डीमैट अकाउंट से अप्लाई ना भी करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, सिंगल अकाउंट से अप्लाई कर सकते हैं तीन या चार लॉट के लिए। और अभी के फिगर्स को देखते हुए यही नजर आ रहा है कि उन सभी में हम लोग को अलॉटमेंट मिल जाएगा। अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे दो SME IPO के बारे में, यानी कि Amiable Logistics और टेक्नोपैक के ऊपर। तो टेक्नोपैक के ऊपर थोड़ा सा भी ट्रेडिंग होते हुए नजर नहीं आ रहा है, हल्का सा भी डिमांड इसके अंदर हमको नहीं नजर आ रहा है, इसीलिए इसको तो मैं डेफिनेटली अवॉइड करने वाला हूँ। मेरा पूरा फोकस Amiable Logistics के ऊपर है, इसके अंदर मैं फुल फोर्स के साथ अप्लाई करूंगा, क्योंकि ये जो कंपनी है वो लॉजिस्टिक क्षेत्र की कंपनी है। अगर इसके बारे में हम लोग डिटेल से देखें तो ये जो कंपनी है वो सिर्फ लॉजिस्टिक के ऊपर ही नहीं, वेयर हाउसिंग के ऊपर भी अपना काम करती है। साथ ही में हम लोग को एयर, रोड और सी के थ्रू में ट्रांसपोर्ट करवाती है। और जहां तक हम लोग को पता है अभी गवर्नमेंट का भी ध्यान लॉजिस्टिक्स के ऊपर चल रहा है और इसीलिए हम लोग को नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी भी देखने के लिए मिला था। तो I think government का अगर इस सेक्टर में ध्यान है तो इस सेक्टर के सारे स्टॉक्स अच्छे करते हुए नजर आ सकते हैं। तो इसीलिए मैं पर्सनली इस SME IPO के ऊपर इन्वेस्ट करूंगा। ये एक SME IPO है। I hope आप सभी को SME IPO के बारे में पता होता होगा। और अगर आपको SME IPO के बारे में डिटेल से नहीं पता है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं आप सभी लोगों के लिए एक SME IPO के ऊपर भी वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। अगर मेन डिफरेंस का बात करें तो ये छोटी कंपनी होती है, इन्हें छोटा पैसा मार्केट से उठाना होता है, लेकिन सबसे जो बड़ा डिफरेंस आता है इसके अंदर वो होता है इसका लॉट साइज का।
तो जो भी SME IPOs होते हैं उसके अंदर जनरली हम लोग को एक लाख से ऊपर का एक लॉट लगाना होता है, उससे नीचे का हम लोग नहीं लगा सकते। यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि मिनिमम हम लोग को एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ रुपये का अमाउंट चाहिए होगा अगर हम लोग एक लॉट भी इसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तब। तो अभी करंट grey market premium का बात करें तो इसके अंदर लगभग 50% से ऊपर का भी ही चल रहा है। अगर इसका प्राइस बैंड अगर हम लोग देखें एटी वन रुपीज़ का है तो यहाँ पर grey market premium लगभग 40 से 50 रुपए के बीच में नजर आ रहा है। तो बाय चांस अगर आपको ये IPO अलॉट हो जाता है तो एक ही लॉट में लगभग 75 से 80 हज़ार का प्रॉफिट आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो मेरा सजेशन यही है कि अगर आप लोग इसको अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आपके पास फंड है इस IPO के अंदर अप्लाई करने के लिए, तो निश्चित तौर पर इसके अंदर अप्लाई कीजिए। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को एक SME ipo के बारे में बताया था अपने टेलीग्राम चैनल पर। 13 अक्टूबर के दिन ही मैंने आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दिया था कि जो लोग भी SME कैटेगरी IPO में अप्लाई करते हैं वो लोग फैंटम एफएक्स में अप्लाई कर सकते हैं और उसके अंदर हम लोग को बहुत ही शानदार डिमांड देखने के लिए मिला था। हम लोग देख सकते हैं कि इसका IPO प्राइस था 95 रुपीज़ का और ये लिस्ट हुआ था एग्जैक्टली 300 रुपीज़ पर, यानी कि इसके अंदर हम लोग को मोर देन 200% का गेन देखने के लिए मिला था। तो जिन भी लोगों को इसके अंदर एक लॉट भी मिला होगा उन लोगों ने लिस्टिंग डे पर ही लगभग 2 से 2.5 लाख रुपए का प्रॉफिट बुक किया होगा। तो उसी प्रकार से एक और SME ipo यानी कि Amiable Logistics भी नजर आ रहा है। इसके अंदर भी हम लोग को 100% Listing Gain मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा नजर आ रहे हैं। तो पर्सनली ये IPO मेरा फेवरेट है और इसके अंदर ही मैं फुल फोर्स के साथ अप्लाई करने वाला हूँ। सेकंड नंबर पर मैं global health ipo को रखने वाला हूँ। इसके अंदर भी मैं एक या दो लॉट जरूर ही अप्लाई करूंगा क्योंकि इसके अंदर जो अलॉटमेंट चांसेस है वो भी एकदम कंफर्म नजर आ रहे हैं। और Bikaji को मैं टोटली अवॉइड करने वाला हूँ क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा भी डिमांड नहीं नज़र आ रहा है। तो अगर मंडे को लास्ट टाइम में थोड़ा सा भी इसके अंदर डिमांड बनते हुए नजर आता है तो मैं आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा और साथ ही में सिर्फ एक लॉट इसके अंदर मैं अप्लाई कर दूंगा अगर डिमांड बनता है तो। 90% चांसेस यही है कि मैं इस IPO के अंदर अप्लाई नहीं करने वाला हूं। तो अब आप लोग बताइएगा कि क्या आप लोगों ने अभी तक किसी भी IPO में अप्लाई कर दिया है या फिर नहीं किया है या फिर अभी अप्लाई करने के लिए सोच ही रहे हैं। और साथ ही में अगर आपको SME ipo के बारे में जानना है, अभी तक नहीं जानते थे, तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा, मैं उसके ऊपर भी आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो अगले वीक में लाने का कोशिश कर सकता हूँ। और साथ ही में ट्रेडर्स, मैंने मंडे के लिए अपनी इंट्राडे एनालिसिस अपलोड कर दी है, तो अगर आप लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम लोग खत्म करते हैं। धन्यवाद।